UP के बुलंदशहर में बदमाशों की Police के साथ मुठभेड़ का मामला सामने आया है, जहां चंदपुरा गांव के जंगलों में गुलावठी कोतवाली Police पर इनामी गोशकों ने फायरिंग शुरू कर दी। हालांकि Police की जवान भी कार्रवाई में गोली लगने से दो बदमाश घायल हो गए, जिसको Police ने गिरफ्तार कर लिया, जबकि बदमाशों के कब्जे से दो तमंचा, चार जिंदा और खोखा कारतूस, एक बाइक, नशीली दवाई और गो, गोकशी के हथियार बरामद किए गए। वहीं Police ने पच्चीस हजार के इनामी बदमाश आसिफ उर्फ बिल्ला को दूसरे बदमाश फहीमू के से घायल हालत में भर्ती अस्पताल में भर्ती कराया। दरअसल गोकशी की सूचना मिलने के बाद गुलावठी Police चंदपुरा के जंगलों में पहुंची थी, जहां दो बदमाशों से मुठभेड़ हो गई।
गुलावठी कोतवाली Police और गौकसी की घटना को अंजाम देने जा रहे गौकसों से मुठभेड़ हुई है, जिसमें Police की गोली लगने से पच्चीस हजार रुपए का इनामी बदमाश आसिफ उर्फ बिल्ला और उसका साथी फहीम घायल हो गए। आपको बता दें, देर रात जहां से हम आपको ये ग्राउंड जीरो से तस्वीरें दिखा रहे हैं और आपको जो रिपोर्ट दिखा रहे हैं, यहीं पर Police की मुठभेड़ हुई है। बता दें, गुलावठी Police को सूचना मिली थी कि कुछ गौकस गौकसी की घटना को अंजाम देने जा रहे हैं, जिसके बाद Police के द्वारा इस स्थान की घेराबंदी की गई। Police ने जब बदमाशों को आते दिखाई देखकर रुकने का इशारा किया तो उन्होंने Police पर फायर झोंक दिया, जिसकी जवाबी कार्रवाई में दो बदमाशों को गोली लगी और दोनों घायल हो गए। Police ने गिरफ्तार करके दोनों को गुलावठी के सीएचसी में भर्ती करवा दिया है। Nitin Modi, A1TV, Bulandshahr.